के जो सिलेबस है एनालॉग इलेक्ट्रॉनिक्स, जो कि सी एस ई सी के ब्रांच के स्टूडेंट के लिए है, जिन भी स्टूडेंट का एनालॉग इलेक्ट्रॉनिक्स है और आप अगर एग्ज़ाम पॉइंट ऑफ व्यू से इस वीडियो को देखना चाहते हैं तो इस वीडियो को कम्प्लीटली देखें। और ये मेरा लाइव सेशन का आज लेक्चर नंबर वन है, जिसमें आज मैं बात करूंगा डायोड के बारे में। जी हाँ, डायोड के बारे में बात करूंगा, ठीक है। आज मैं एक ये फर्स्ट जो लेक्चर ले रहा हूँ, ठीक है, ये मेरा जो मोटो है एक्चुअली वो ये है कि आप लोगों को कम टाइम में अच्छा मार्क्स इस सब्जेक्ट में आ जाए, ठीक है, आपके कम से कम टाइम से में अच्छे मार्क्स आपके बन जाएं। ये मेरा मोटो है इस वीडियो के थ्रू। तो मैं आज आपको बताऊंगा, बट हाँ मेरे पास स्क्रीन थोड़ा छोटा है, इस वजह से मैं जब लिखूंगा तो प्लीज़ आप लोग भी नोट करें, या फिर मैं अगर बोलूँ आप लोग पहले ही बता देना मेरे को कि मैं बोलूँ आप लिखोगे, या फिर मैं यहाँ पर लिखूँ, है ना, मैं राइटिंग करके आप लोग देखना चाहोगे या फिर मैं बोलूँ और आप लोग नोट करोगे, ठीक है। कैसे हो सभी ये बताओ पहले, है ना। थर्ड सेमेस्टर के लिए ये है, और जिनका भी एनालॉग इलेक्ट्रॉनिक्स है वो सारे स्टूडेंट अभी एक बार शेयर कर देंगे ताकि सारे बच्चे जुड़ जाएं, और जिनको लग रहा है कि भैया आप पास करें क्या करें, तो एवरीथिंग इस वीडियो में कवर आपका हो जाएगा, ठीक है। तो स्टार्ट करूं तो सबसे पहले आज मैं बात करूंगा, जी हाँ, ठीक है, तो डायोड के अबाउट आज मैं बात करने वाला हूँ। तो आप लोग आराम से नोट करो, ठीक है। सबसे पहले मैं आज जो टॉपिक लूँगा, ठीक है, डायोड, ओके, डायोड, ठीक है। सबसे पहले आप इसका सिंबल लिखोगे, ठीक है, सिंबल, ठीक है। थोड़ा राइटिंग में प्रॉब्लम होगा, ठीक है, बट don't worry, आप लोग टेंशन ना लें राइटिंग की वजह से, ठीक है। और मैं जैसे जैसे नोटेशन कर रहा हूँ ना, आप लोग प्लीज़ पहले वैसे नोटेशन इसका कर लेना, ठीक है। ये माइनस टर्मिनल, ये पॉजिटिव, पॉजिटिव टर्मिनल को पी से नोट करते हैं और इसको एन से, ठीक है, पी एन, ठीक है। ये हो गया सिंबल, सिंबल ऑफ डायोड, ठीक है। सब लोग नोट कर रहे हो आराम से, एक बार प्लीज़ एक बार कमेंट करके सारे लोग बता दो ताकि मेरे को एक, मैं एक बार कंफर्म हो जाऊं, है ना। तो प्लीज़ एक बार आप लोग बता देना ताकि मैं एक बार कंफर्म हो जाऊं, है ना। हेलो हाय, ठीक है। अब सबसे पहले लिखो डायोड होता क्या है, वो अब मैं बता रहा हूँ आपको, ठीक है। सबसे पहले सुन लो आप लोग, या नोट करना है तो नोट करो। डायोड जो है ना वो एक इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस है, ठीक है, ठीक है, आप लिख सकते हो diode is an electronic device in which electric current flow in one direction only, only in one direction. ठीक है, लिख रहे हो आप लोग, नोट कर रहे हो या मैं लिख दूं यहाँ पे? ठीक है, आप लोग लिख रहे हो या मैं नोट करवाऊं, प्लीज़ बताओ मेरे को, प्लीज़ प्लीज़ बताओ यार आप लोग। लिख रही हूँ, ओके ओके, आप लोग ना नोट कर लो, ठीक है, बाकी जहाँ पे मेरे को लिखना होगा मैं ज़रूर बताऊँगा। तो आप लोग लिखो डायोड जो है ना वो एक इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस है, diode, diode is an electronic device in which electric current, ठीक है, flow in one direction only. ठीक है, डायोड जो है ना वो इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस है जिसमें करंट जो है ना सिर्फ एक ही डायरेक्शन में फ्लो करता है, ठीक है, flow in one direction only, that is P to N. Okay, लिख ली, हो गया नोट? बताओ भी यार नोट किए या नहीं तुम लोग, हो गया? ओके, नेक्स्ट लिखो, a diode has two terminal. ठीक है, डायोड जो होता है ना उसमें दो टर्मिनल होता है, ठीक है, एक होता है, लिख रहे हो आप लोग, डायोड दो टर्मिनल होता है, ठीक है, पॉजिटिव टर्मिनल को बोलते हैं एनोड, ठीक है, और निगेटिव टर्मिनल को बोलते हैं कैथोड। ठीक है, लिख लिए, इसको नोट करते हैं पी से और इसको करते हैं एन से, ये हो गया। ये फिगर भी बना लेना, ठीक है। नेक्स्ट बताऊं, इस डायोड में जो है ना current always P to N flow करेगा, ठीक है, I D current जो है ना always P to N flow करेगा, ठीक है, और सिर्फ एक ही डायरेक्शन में फ्लो करेगा, ऐसा नहीं कि N to P, N to P direction में फ्लो नहीं करेगा, ठीक है। आप पॉइंट को लिखते जाओ, ठीक है।
उसके बाद द डायोड लिखो, नेक्स्ट पॉइंट लिखना है, ठीक है। The diode conduct current when the voltage, ठीक है, when the voltage at the anode, when the voltage at the anode is higher, higher than the voltage, voltage at the cathode, ठीक है। इसमें पॉइंट का ये है कि द डायोड कंडक्ट करंट, ठीक है, when the voltage at the anode is higher than the voltage at the cathode, ठीक है। That means क्या, इसका मतलब ये हो गया, ये देखो ये डायोड है, ठीक है, ये एनोड, ये कैथोड, ठीक है, ये माइनस, ये प्लस, ये डायोड हो गया। इसका मतलब ये हुआ कि यह जो एनोड का वोल्टेज है ना, V A is greater than ये कैथोड है ना वी सी, तभी ये कंडक्ट, तभी I D flow करेगा, ठीक है, पी टू एन, ठीक है। That means ये इतना लिख लिए। नेक्स्ट बताऊं, बताओ यार, रिस्पॉन्स दो स्पीड में। नेक्स्ट बताऊं, इसका एप्लीकेशन लिख लो, एप्लीकेशन या यूजेस जो भी आप लिखो, ठीक है, इसका नोट करो। <clears throat> सबसे मोस्ट, ठीक है, रेक्टिफिकेशन में करते हैं, रेक्टिफिकेशन, रेक्टिफिकेशन मोस्ट इंपॉर्टेंट है, रेक्टिफिकेशन सबसे ज़्यादा करते हैं। उसके बाद वोल्टेज रेगुलेशन, वोल्टेज रेगुलेशन में करते हैं। तीसरा क्या हो गया इसका, सिग्नल डिमॉड्यूलेशन, सिग्नल डिमॉड्यूलेशन में यूज़ करते हैं। उसके बाद क्या करते हैं, प्रोटेक्शन सर्किट में करते हैं, प्रोटेक्शन सी के टी सर्किट में यूज़ करते हैं, इसका एप्लीकेशन है। उसके बाद और क्या है, कितने हो गए इधर, चार हो गए ना। पांचवा लाइटिंग, जो लाइट वाइट होता है ना, एलईडी लाइट ये सब में, ठीक है, तो डायोड यूज़ करते हैं, ठीक है, लाइटिंग में। उसके बाद क्या है, छठा अगर मेरे से और अगर पूछ लो तो कन्वर्ट AC to, ठीक है, कन्वर्ट एसी टू डीसी, इसका most important use AC to DC में इसका यूज़ होता है। ओके, कोई बात नहीं, फर्स्ट सेमेस्टर वाले के लिए सेशन लिया जाएगा, ठीक है। ये हो गया, इस पॉइंट को आप लिख सकते हो। उसके बाद V I characteristic most important, ठीक है। तो एक ग्राफ हम इसमें ड्रॉ करते हैं वी आई कैरेक्टरिस्टिक में, ठीक है। ये सी एस है, ठीक है, कैरेक्टरिस्टिक। एक मिनट रुको यार, V I characteristic, V I characteristic, ठीक है। इधर हो गया आई, इधर वी, ठीक है, इधर करंट, इधर वोल्टेज। उसके बाद देखो ये इसका वी आई कैरेक्टरिस्टिक। अब इसमें मैं बताता हूँ क्या, यहाँ पे फॉरवर्ड हो गया, ठीक है, इधर फॉरवर्ड साइड, इधर we are reverse side, इधर I R reverse current, ठीक है, minus I R minus V R इधर, ठीक है, ये हो गया। मतलब इधर ये, मतलब ये होता है इसका फॉरवर्ड रीजन, फॉरवर्ड रीजन, इधर रिवर्स रीजन, ठीक है। फॉरवर्ड और रिवर्स क्या होता है वो देख लो। अभी फिर मैं एक सर्किट भी आपको सॉल्व करके दिखाऊंगा हाफ वेव रेक्टिफायर और फुल वेव रेक्टिफायर में, ठीक है। तो ये होता क्या है फॉरवर्ड और रिवर्स बाइस। देखो जब मान लो ये एक डायोड है, यहीं पे बता देता हूँ, ठीक है, इधर प्लस हो गया, इधर माइनस हो गया। ये फ्लो कब करेगा, जब डायोड कंडक्ट करेगा, ठीक है। और डायोड कंडक्ट कब करता है, रिवर्स बाइस में, ठीक है। डायोड कंडक्ट कब करता है, रिवर्स बाइस में। इसका बहुत अच्छा चीज़ बताऊं, ये देखो, ये डायोड का एकदम मस्त, ये चीज़ समझ लोगे ना, सारे क्वेश्चन डायोड के सॉल्व हो जाएंगे, ऑल क्वेश्चन, ठीक है, सारे क्वेश्चन आपके सॉल्व हो जाएंगे। स्पीड ठीक है ना, ज़्यादा स्पीड तो नहीं हूँ, एक बार पहले बता दो। एनोड और कैथोड को कैसे डिनोट करते हैं, ठीक है, एनोड और कैथोड, ठीक है। अब इस देखो दो रीजन होंगे, एक रिवर्स बाइस है, एक ये, ठीक है। अगर V P is greater than V N, इधर हो गया V P is less than V N, मतलब समझ गए इसका मतलब क्या हुआ, वोल्टेज ऑफ क्या बोलते हो, पी साइड का जो वोल्टेज है ना, मतलब anode voltage is greater than cathode voltage हो गया, और यहाँ पे anode voltage is less than हो गया। जब ये होगा ऐसा तो ये डायोड कंडक्ट करेगा, तो डायोड जो है यहाँ पे ऑन हो जाएगा और यहाँ पे डायोड जो है आपका ऑफ हो जाएगा, समझ रहे हो। इसको बोलते हैं फॉरवर्ड वाइज, फॉरवर्ड बायस, ठीक है, इसको बोलते हैं रिवर्स बायस। That means इसका ओपन सर्किट हो जाएगा, ओपन सर्किट हो जाएगा, ठीक है। इधर शॉर्ट सर्किट, जब डायोड कंडक्ट करेगा तो शॉर्ट सर्किट हो जाएगा, ठीक है। समझ में आ रहा है आप लोगों को? कहीं पे प्रॉब्लम हो रहा है तो कमेंट में कमेंट कर सकते हो, प्लीज़ बताओ आप लोग, स्पीड में बताओ। अब मैं आपको ये बता रहा हूँ ये कैसे, एक एग्जांपल दे दूँ इसके ऊपर, एग्जाम्पल ले लो एक, देखो अभी कैसे समझ में आएगा। मान लो एक ये डायोड है, ठीक है, ये साइड इधर होगा, एन साइड इधर होगा, हमेशा इसका नोटेशन ना याद कर लेना। मान लो यहाँ का वोल्टेज दिया हुआ है टू वोल्ट, ठीक है, और यहाँ का वोल्टेज दिया हुआ है वन वोल्ट, डायोड लगा हुआ है, दोनों साइड का वोल्टेज आपको पता है, ठीक है। अब ये डायोड ऑन होगा या नहीं होगा, ठीक है, तो आपको देखना है ऑन करने के लिए क्या कंडीशन है कि V P is greater than V N, तो यहाँ पे दिख रहा है ना V P is equal to two volt is greater than one volt, that is diode जो है ऑन होगा, शॉर्ट सर्किट से रिप्लेस होगा, शॉर्ट सर्किट से रिप्लेस हो जाएगा, ठीक है। फिर ये ऐसा हो जाएगा, ये शॉर्ट सर्किट, ठीक है, ये शॉर्ट सर्किट से ये रिप्लेस हो जाएगा। अब एक एग्जांपल और देता हूँ आप लोगों का, अभी दिमाग घूम जाएगा देखना। <clears throat> अभी आप लोग खुद बताना यहाँ पे क्या होगा। मान लो यहाँ पे माइनस टू वोल्ट दे दिया, ठीक है, यहाँ पे वन वोल्ट दे दिया, ठीक है, ये पी एन है। अब बताओ आप लोग डायोड ऑन होगा या नहीं होगा, कमेंट करके बताओ, डायोड ऑन होगा या नहीं होगा, कमेंट करके बताओ सभी लोग, डायोड ऑन होगा या नहीं होगा। होगा तो किस वजह से होगा, नहीं होगा तो क्यों नहीं होगा, प्लीज़ बताओ, फिर मैं बताता हूँ। अगर आप समझे हो तो ये अभी आप डायोड ऑन होने का कंडीशन क्या था वो आपको याद करना है पहले, ठीक है। चलो मैं ही बताता हूँ। डायोड ऑन कंडीशन क्या है, V P is greater than V N for diode on, है ना कंडीशन, ये चाहिए डायोड ऑन के लिए। बस यहाँ पे क्या है, माइनस टू वोल्ट जो है वो ज़्यादा है एक वोल्ट से, ये बताओ हाँ या नहीं, बताओ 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 फटाफट बताओ। अब एक चीज़ और यहाँ पे सुनो, ये देखो निगेटिव टर्मिनल और ये पॉजिटिव टर्मिनल, इसके वजह से मत डिसाइड करना, ठीक है। ये रिवर्स बाइस होगा या फॉरवर्ड बाइस होगा, बताओ यार कोई, यार किसी का कमेंट नहीं आ रहा, मतलब कितने लोग हो यहाँ पे जो पढ़ने वाले हो, प्लीज़ यार बता दो। मतलब मैं तो यार टाइम फिर तो वेस्ट हो रहा है ना हमारा, आप सीखोगे नहीं तो फिर कैसे करूँगा, है ना, प्लीज़ बताओ, बताओ कोई बताओ।
चलो इस एक चीज़ और यहाँ पे नोट कर लो पहले तुम लोग, इसमें क्या है ना, ये माइनस टू वोल्ट और वन वोल्ट, इन दोनों में से कौन डिसाइड करेगा कि डायोड ऑन होगा, ठीक है। Reverse bias, right, reverse bias होगा, ठीक है। क्यों होगा? ये दो वोल्ट या वन वोल्ट, अगर वन वोल्ट से हम जाते हैं, ठीक है, क्योंकि ये तो नहीं होगा ना, तो ऑफ हो जाएगा। तो वन वोल्ट अगर मान लो पॉजिटिव साइड, इधर पॉजिटिव होता है ना, इधर निगेटिव होता है, इधर पॉजिटिव इधर निगेटिव है वोल्टेज, ऑब्वियसली ऑफ हो जाएगा ये, ठीक है। अब एक चीज़ नोट कर लो आप लोग, ठीक है, लिखो, क्या मैं लिखा रहा हूँ यार, हायर निगेटिव लिख रहे हो, potential, higher negative potential decide, decide the behaviour of behaviour, यार क्या मैं लिख दिया, बिहेवियर ऑफ डायोड। जो हायर नेगेटिव पोटेंशियल होगा ना वही डिसाइड करेगा कि डायोड ऑन होगा या नहीं। कैसे, तो एक एग्जांपल इसका भी समेट लो, ठीक है। माइनस टू वोल्ट दिया हुआ है, माइनस वन वोल्ट। अब बताओ ये डायोड रिवर्स बाइस होगा या फॉरवर्ड बाइस होगा? तो अभी क्या मैंने इधर नीचे इधर लिखा है हायर निगेटिव वोल्टेज, तो हायर वाला क्या है, ये हायर वाला इधर, तो भाई यहाँ तो पॉजिटिव होता ना, ये तो निगेटिव है, तो ये डायोड ऑफ हो जाएगा। अगर मान लो ये ऐसा रहता क्वेश्चन, कहाँ डायोड क्या बना दिया है, अगर मान लो डायोड ऐसा रहता, ठीक है, minus three volt minus two volt, तो हायर निगेटिव डिसाइड करता है ये, तो इधर तो निगेटिव होता है इधर पॉजिटिव, तो हायर निगेटिव अब डिसाइड करेगा, तो ये डायोड ऑन हो जाएगा, ठीक है, शॉर्ट सर्किट से रिप्लेस हो जाएगा। समझ गए, ऐसा ही होगा डायोड वाले केस में, ठीक है। ये मैं ऐसे एग्जांपल ऐसे बता दिया, आपने यूजेस लिख लिया, कैरेक्टरिस्टिक इसका मैंने लिखवा दिया, और कुछ पॉइंट जो है कैरेक्टरिस्टिक के वो आप देख लेना। कहाँ से देखना, तो भाई वो आप देख लेना गूगल से, कहीं से भी, जो भी आपको देखना है, ठीक है। बट एक कैरेक्टरिस्टिक लिख लो, ठीक है, कैरेक्टरिस्टिक ऑफ डायोड लिखा रहा हूँ, ठीक है, एक लिख लो, ए डायोड, देख रहे हो, a diode has a maximum voltage, maximum reverse bias, maximum reverse bias voltage, maximum reverse bias voltage that that it can Endure it break down. Okay, ये एक ही पॉइंट है मेरे पास, मैंने ये लिख नोट करके रखा था, इसको आप लोग छाप लेना, बाकी आप लिख लेना, ठीक है। ये आपका हो गया डायोड, ठीक है, डायोड लिख लिए ना। अब उसके बाद डायरेक्ट उसके बाद जेनर डायोड पढ़ाऊंगा, हाफ वेव पढ़ाऊंगा और भी पढ़ाऊंगा, बट उससे पहले एक चीज़ देख लो, क्लिपर, डायोड पढ़ने के बाद ना हमेशा clipper, clipper and clamper circuit, ठीक है, क्लिपर और क्लैम्पर सर्किट लिख लो, पहला क्लिपर और क्लैम्पर दूसरा, नहीं भी ये वन टू लिखोगे तो चलेगा, क्लिपर और क्लैम्पर सर्किट नोट कर लो, ठीक है, क्लिपर और क्लैम्पर, ठीक है। अब मैं लिखाता हूँ पहला क्लिपर, क्लिपर सर्किट क्या होता है वो देख लो, है ना। क्लिपर, क्लिपर सर्किट जो है ना, क्लिपर सर्किट, सर्किट को सी के टी से मैं नोट कर रहा हूँ, कोई प्रॉब्लम आप लोग यार रिप्लाई देते जाओ, ठीक है। Clipper circuit is a non linear, लिख लो, नॉन लीनियर वेव शेपिंग। अब इसका एकदम इंपॉर्टेंट समझाऊंगा, वेव शेपिंग सर्किट, ठीक है, which is use, which is use for clipping, which is use for clipping, clipping और रिमूविंग, मतलब क्लिपिंग मतलब वही हुआ रिमूव करना, रिमूविंग, ठीक है, क्लिपिंग और removing, removing some of, sum of the portion of transmitted waveform, transmitted waveform, ठीक है। क्लिपर सर्किट उसी को बोलते हैं, clipper circuit, non clipper circuit, circuit is a non linear wave shaping circuit, ठीक है, यहाँ तक लिखिए। उसके बाद which is, which is use for clipping, clipping और removing portion of transmitted wave form, ठीक है। मतलब इसका यही होता है कि मान लो क्या इनपुट में कुछ है आपको, जैसे कोई सिग्नल दिया हुआ है, ठीक है, इस टाइप का, ठीक है, इस टाइप का, ठीक है, इसमें कुछ मान लो कोई सिग्नल ऐसे ऐसे नॉइज़ है, ठीक है, तो इसको ना रिमूव कर देता है ऐसे ऊपर वाले को, फिर आपको जो नीचे में जो देगा ना वो ऐसे देगा, ठीक है, इसी, इसी को बोलते हैं रिमूव, नॉइज़ को रिमूव कर दिया, इस ये जो नॉइज़ था ना सिग्नल में इसको रिमूव कर दिया, तो इसी को बोलते हैं क्लिपर, ठीक है।
क्लिपर भी जो है ना टाइप्स होता है क्लिपर का, पहला सीरीज क्लिपर और शंट क्लिपर, ठीक है। क्लिपर जो होता है ना, क्लिपर सर्किट, ये दो टाइप्स के होते हैं, पहला दूसरा सीरीज, सीरीज क्लिपर और शंट क्लिपर, शंट क्लिपर, ठीक है, दो टाइप का होता है। अब सीरीज और शंट भी अलग अलग होता है, जैसे देखो सीरीज और शंट, ठीक है, ये भी दो टाइप के, ये भी दो टाइप के, ऐसे पॉजिटिव निगेटिव, इसमें भी पॉजिटिव निगेटिव, पॉजिटिव क्या था, series clipper circuit, negative series clipper circuit, उसके बाद पॉजिटिव शंट क्लिपर सर्किट, उसके बाद निगेटिव शंट क्लिपर सर्किट, ऐसे होते हैं टाइप्स, <clears throat> ठीक है। आप बोलोगे सर इसका एग्जाम्पल दे दो, पहले आप लोगों को समझ में आ रहा है या नहीं यार, बता दो यार, ठीक है। अब देखो मैं एक बताता हूँ यहाँ पे पॉजिटिव, ठीक है, चलो मैं लिख देता हूँ अच्छे से, positive, positive series clipper CKT circuit, कैसे लिख दो नीचे कमेंट में, समझ में आ रहा है तो देख लो। मैं ज़्यादा नहीं, एक पॉजिटिव का बताऊंगा, एक शंट का बताऊंगा। इस पॉजिटिव सीरीज क्लिपर सर्किट क्या होता है कि सीरीज में आपके डायोड लगे रहेंगे, ठीक है, डायोड, ठीक है, और शंट में आपका एक रेसिस्टेंस लगा होगा। ये हो गया आपका positive series clipper circuit, V input V output plus, ठीक है, ये एक डायोड दिया हुआ है, ये एक रेसिस्टेंस दिया हुआ है, ठीक है, इसको बोलते हैं पॉजिटिव सीरीज क्लिपर सर्किट। अब निगेटिव कैसे होगा, तो निगेटिव में कुछ नहीं करना है, डायोड का सिर्फ डायरेक्शन चेंज कर देना है, इसको निगेटिव सीरीज, ठीक है, ये निगेटिव वाला हो गया, ये पॉजिटिव वाला हो गया, ठीक है, ये सीरीज वाला हो गया। अब शंट में क्या होगा, शंट में देखो, देखो shunt, positive shunt clipper circuit, बस यही बताऊंगा, इसके बाद नहीं बताऊंगा, ठीक है। इसमें सीरीज में ये रहेगा, ठीक है, सीरीज में रेसिस्टेंस, और इसमें शंट में <coughs> पैरेलल में यहाँ पे डायोड रहेगा, ठीक है, we in resistance, ठीक है, यही है आपका। और निगेटिव शंट में कैसे हो जाएगा, निगेटिव शंट में डायोड का डायरेक्शन सिर्फ उल्टा हो जाएगा, ठीक है। तो ये समझ गए आप लोग कितना इजी है। अभी इसको मैं सॉल्व करके बता दूंगा ना, यही है आपका हाफ वेव रेक्टिफायर और फुल वेव रेक्टिफायर, ऐसा ही होगा, है ना। बताओ यार, कोई, कोई है यहाँ पे?
बताओ बताओ, समझ में अभी तक है, सब कुछ क्लियर है? अभी तक सब कुछ क्लियर है ना? बोलो, सब कुछ क्लियर है? उसके बाद लिखो जेनर डायोड क्या होता है, जेनर डायोड, ठीक है। क्लैंपर का क्या होता है ना, जैसे मैं अभी क्लिपर बताया ना, उसी टाइप का आपका क्लैंपर भी होता है। और क्लैंपर में क्या होता है वो सुन लो, बस सुन लो। क्लैंपर सर्किट का डेफिनेशन लिखना है जिसको लिख लो। क्लैंपर क्या होता है, clamper circuit is use to add DC level to AC waveform as per the requirement. इसमें ना ऐड करते हैं, समझ रहे हो, यहाँ पर ऐड करते हैं हम बस, और कुछ नहीं है, ठीक है। जो डीसी, जो निगेटिव वाला जो चीज़ होता है ना, वो जाके ऊपर की तरफ चला जाता है, ठीक है। Clamper circuit is use to add DC level to AC waveform as per the requirement, ठीक है। उसके बाद है clamper circuit is also referred as DC restorer, ठीक है, डीसी रिस्टोरर या फिर डीसी इंसर्टर सर्किट। उसके बाद clamper circuit is use for clamp complete waveform above और बिलो जीरो रेफरेंस लेवल, ठीक है, ऐसा ही होता है। फर्स्ट सेम कब से होगा भाई एग्जाम का? तो अभी जो मेरे को इन्फॉर्मेशन आया वो पाँच से सभी का एग्जाम है, बट ये रॉन्ग भी हो सकता है और सही भी हो सकता है, ठीक है। उसके बाद जेनर डायोड जिसको लिखना है वो लिखो, जिसको पढ़ना है वो पढ़े, जिसको नहीं पढ़ना है भैया आप बता दो कि नहीं पढ़ना है, ठीक है। <clears throat> लिखो Zener diode is a special type of diode, लिख सकते हो। मैं Zener diode is a special type of rectifier, special type of diode. एक ये एक स्पेशल टाइप का डायोड होता है, ये क्या काम करता है, डैट परमिट्स मतलब अलाउ करता है, ठीक है, that permit permits current, current को अलाउ, करंट क्या लिख दिया यार, करंट का, current not only in the forward direction, ठीक है। जैसा कि डायोड, नॉर्मल डायोड क्या होता है ना, वो करंट सिर्फ एक ही डायरेक्शन में फ्लो करता है, पी टू एन, वो एन टू पी नहीं करता है। बट इसमें क्या है ना, फॉरवर्ड डायरेक्शन मतलब पी टू एन और reverse direction N to P, दोनों में ये काम करता है, ये फ्लो करता है, ठीक है, इन द फॉरवर्ड डायरेक्शन, ठीक है, एंड आल्सो अलाउ या परमिट, जो भी लिखना है अलाउ, मैं यहाँ पे अलाउ लिख दिया हूँ, या परमिट जो भी लिख सकते हैं, allow current to flow in, flow in the reverse direction, रिवर्स डायरेक्शन दोनों में, ठीक है, ये दोनों जगह। ये कब होता है, हो गया ना, उसके when, when the voltage above, above a certain value, एक ऐसा वैल्यू पे जब ये काम करता है वोल्टेज का जो होता है वो, ठीक है, इसको जेनर डायोड बोलते हैं। एक डेफिनेशन और लिखना है जिसको तो लिख सकता है, लिख सकते हो, ठीक है, जेनर डायोड का, ठीक है, लिखो, लिखना है या रह-, रहने दूँ, लंबा लेक्चर हो जाएगा, बट लिख लो। If the voltage is <clears throat> if the voltage is larger than breakdown voltage, अब वीडियो को पीछे करके लिख लेना, if the voltage is larger than breakdown voltage known as Zener voltage और जेनर नी वोल्टेज, इसी को बोलते हैं। इसका जो डायग्राम, अ, सिंबल होता है वो ऐसा होता है, ठीक है, <clears throat> एनोड कैथोड, ठीक है, ऐसा ही होगा, प्लस माइनस, ठीक है। इसका जब मैं एक न्यूमेरिकल बता दूंगा तो फिर आपको पता चल जाएगा ये जेनर डायोड कैसे यूज़ करते हैं और क्या करते हैं, ठीक है। लिख लिए जेनर डायोड के बारे में। इसका ना तुम लोग एक काम करना ना, इसका कैरेक्टरिस्टिक तुम अपने से अच्छे से लिख लेना, ठीक है, या बोलोगे तो मैं लिखा सकता हूँ, है ना। एक होता है एवेलेंच ब्रेकडाउन, ठीक है, ये सब याद रखें कि एवेलेंच होता है और एक ब्रेकडाउन होता है, ठीक है, तो दोनों पढ़ लेना एक बार, डिफिनेशन गूगल से आप लोग एक बार लिख लेना अच्छे से, ये दो चीज़, ठीक है। तो वो कभी-कभी पूछा भी जा सकता है एवेलेंच और वो, ठीक है। <clears throat> उसके बाद हम्म, अब मैं हाफ वेव रेक्टिफायर बताऊं, ये बताओ रेक्टिफायर बताऊं, फीडबैक वगैरह कल बताऊंगा, ठीक है, बस मैं शॉर्ट शॉर्ट में लेके चल रहा हूँ। रेक्टिफायर, हाफ वेव रेक्टिफायर, ठीक है, हाफ वेव रेक्टिफायर, हाफ वेव रेक्टिफायर है ना। यार कमेंट करके बताओ कोई है भी या चले गए सब लोग? <clears throat> कोई हो यहाँ पे? थर्ड सेम से कोई है? मैं पहले ही बोल रहा हूँ, अगर वीडियो में रिस्पॉन्स नहीं आएगा तो ये सेशन रोक दिया जाएगा कल से, ठीक है। हाफ वेव रेक्टिफायर, ठीक है। सबसे पहले इसका ना सिंबल बना लो, क्या होता है, एक ट्रांसफार्मर लो, इसका सिंबल बना लो पहले, ठीक है। उसके बाद मैं सारा कुछ बताता हूँ। एक ट्रांसफार्मर बनाओ एकदम मस्त सा, ठीक है। उसके बाद एक यहाँ पे डायोड लगाओ एकदम मस्त सा, एक रेसिस्टेंस लगाओ यहाँ पे एकदम मस्त सा, है ना। यहाँ पे भी आउटपुट दे दो, ठीक है। और यहाँ पे भी या भी इनपुट जो भी देना है, प्लस माइनस यहाँ कर दो, ठीक है। मान लो यहाँ पे कुछ एसी वोल्टेज आपको दिया रहेगा, है ना। इसको हम यहाँ पे जो हमको मिलेगा वो डीसी, आउटपुट में डीसी मिलेगा, ये आपको अभी लिखवा रहा हूँ, ठीक है। यह सिंबल या रिप्रेजेंटेशन जो भी आपको लिखना है, फिगर लिख लो, फिगर, ठीक है। ये हाफ वेव रेक्टिफायर का है, हाफ वेव रेक्टिफायर को ऐसे डिनोट करते हैं, एच डब्ल्यू आर, ठीक है। फिल्टर सर्किट के साथ बताइए, वेट वेट वेट, फिल्टर के साथ क्या बताऊं ये बताओ भाई, वही तो है। वेट, इसको कंप्लीट करने दो आराम से, अब तुम लोग लिखो, ठीक है। तुमको आज सब कुछ मस्त मस्त चीज़ सिखाऊंगा, है ना। Average value, R M S value सब निकालने के लिए, ठीक है। मैं अभी इसी को सिखाऊंगा, ठीक है। उसके बाद अभी और लूँगा, फिर दूसरा फुल वेव रेक्टिफायर जब लूँगा ना तो फिर वो बताऊंगा, ठीक है। <clears throat> ठीक है, अब लिखो आप लोग half wave rectifier, half wave rectifier, <clears throat> ठीक है। लिखो ए हाफ वेव रेक्टिफायर, लिखो a half wave rectifier is defined as, is defined as a type of, type of rectifier, ठीक है। एक रेक्टिफायर होता है जैसा that allow only one cycle of an AC voltage waveform to, लिख रहे हो? <clears throat> यार किसी का नहीं आ रहा रिप्लाई, और कोई है भी नहीं, सब लोग सो गए भाई। आपके सिलेबस से लिखा रहा हूँ और इम्पॉर्टेंट चीज़ बता रहा हूँ, ठीक है। A half wave rectifier is defined as a type of rectifier that allow only one cycle of an AC voltage waveform, waveform <clears throat> to pass while blocking other half, other half cycle. इसमें क्या होता है ना, क्या होता है वो सुन लो। ये इनपुट तुम दिए फुल वेव, ठीक है। अब इसको ये क्या करेगा ना, ये जो पास करेगा ना, ये भी इनपुट है, बट भी आउटपुट जब आएगा ना तो ऐसे पास करेगा, ठीक है। इसी को हाफ करते हैं, ये आधा जो है ना ख़त्म कर देगा इसको, इसी को बोलते हैं हाफ वेव रेक्टिफायर। अभी और दूसरा दूसरा चीज लिखो, फिर दूसरा पॉइंट लिखो, ठीक है, मतलब दूसरा point, a half wave rectifier transfer, transfer AC voltage to DC voltage, okay. उसके बाद तीसरा, half wave rectifier uses only one diode for the trans, for the transformation, transformation, ठीक है, इसी को बोलते हैं हाफ वेव, <clears throat> ठीक है। देखो अब ये होता क्या है ये देख लो, अभी आपको पूरा एकदम मस्त समझाता हूँ। यहाँ पे मान लो बी एस दिया हुआ है, ठीक है। अब देखो यहाँ पे क्या हुआ, एक रेसिस्टेंस लगा हुआ है आर, ठीक है। यहाँ पे हो गया इसके अकॉर्डिंग में भी आउटपुट, ठीक है, B S V input. Diode कब कंडक्ट करता है, जब एनोड का, अ, जो वोल्टेज वो ग्रेटर होगा इससे। तो मान लो ये डायोड कंडक्ट पॉजिटिव हाफ साइकिल, तो यहाँ पे पॉजिटिव होता है, यहाँ निगेटिव, पॉजिटिव हाफ साइकिल, ठीक है। पॉजिटिव हाफ साइकिल में डायोड जो है आपका ऑन हो जाएगा, ठीक है। और उसके बाद short circuit, diode on and short circuit. तो अब सर्किट कैसा बनेगा आपका, ये देखो,
चारों पट्टी बनाना घुमाए।
V output is equal to V S. जो वी एस है ना, यहाँ पे कोई रेसिस्टेंस ऊपर में तो कुछ नहीं है ना, तो यहाँ पे we not हो गया, तो V S is equal to V naught, ये आ गया पॉजिटिव हाफ साइकिल में। अब देखो निगेटिव हाफ साइकिल में क्या आएगा, negative half cycle, negative half cycle में क्या होगा, डायोड ऑफ हो जाएगा, ठीक है। डायोड जो है ना वो ऑफ हो जाता है। कैसे भैया, तो डायोड का देख लो, यहाँ पे पॉजिटिव होता है, यहाँ पे निगेटिव होता है। अब यहाँ पे हम वी एस जो लगा हुआ है ना, ठीक है, ये वी एस जो लगा हुआ था, तो ये देखो यहाँ पे हम निगेटिव दे देंगे, ठीक है। तो ये निगेटिव जाएगा पॉजिटिव, तो ये ऑफ हो जाएगा डायोड। जब डायोड ऑफ हो जाएगा तो देखो क्या होगा फिर, जब डायोड ऑफ होते हैं तो आपका जो सर्किट है ये ऑफ हो जाएगा और ओपन सर्किट हो जाएगा, ठीक है, ओपन सर्किट से रिप्लेस हो जाएगा। फिर ये ऐसा हो जाएगा, V output is equal to zero volt, ठीक है, ज़ीरो वोल्ट हो गया। यहाँ पे कुछ करंट ही नहीं है, जीरो एम्पियर, इधर कुछ गया नहीं तो यहाँ पे भी जीरो एम्पियर है ना, जीरो एम्पियर इधर करंट फ्लो करेगा, तो V output is equal zero. अब क्या हुआ, अब इसका देखो मस्त सा ग्राफ आपको दिखाता हूँ,
कहाँ चलो
ठीक है, ये हो गया।
वो
अब ये देखो वी आउटपुट, ठीक है, अब देख लो ये पॉजिटिव हाफ साइकिल हो गया, ठीक है, निगेटिव हाफ साइकिल में जीरो, फिर पॉजिटिव हाफ साइकिल में, फिर निगेटिव हाफ, इसी को बोलते हैं वी आउटपुट इधर, ठीक है। तो वी पॉजिटिव हाफ साइकिल कहाँ तक होता है, पाई तक, जीरो से पाई, और इधर टू पाई यहाँ हो जाएगा, पाई से two pi negative half cycle, ठीक है, इधर पाई। अब मान लो इसका एवरेज वोल्टेज निकालना है तो कैसे निकलता है, वी आउटपुट एवरेज, तो क्या होता है, एवरेज वैल्यू जब भी निकालते हैं तो एरिया बटे टाइम होता है, ठीक है। अब देखो एरिया क्या है, <clears throat> इसका वैल्यू आपको दिया रहेगा V S is equal to जो भी है, तो V M sine omega T जो भी इसका वैल्यू दिया रहेगा, तो इसी टाइप से होगा आपका, तो एरिया बटे टाइम कर दोगे आ जाएगा आपका, ठीक है। इसी को बोलते हैं हाफ वेव रेक्टिफायर, जिसमें कि आपका फुल वेव तो दिए इनपुट में, बट इधर हाफ वेव आया, ठीक है, समझ में आ गया। अब देखो आपको फुल वेव रेक्टिफायर बताते हैं, फुल वेव रेक्टिफायर, ठीक है, इसका डिफिनेशन नोट करो, सब लोग नोट करो फटाफट, कंटिन्यू, वीडियो बहुत काफ़ी लंबा हो गया है बट इसको सब लोग देखोगे, और कल अगर रिस्पॉन्स इस पर अच्छा नहीं आया तो कल से ये बंद, ठीक है, क्योंकि यार मैं काफ़ी मेहनत करता हूँ इसके ऊपर, ठीक है। लिखो a full wave, full wave rectifier, a full wave rectifier is a rectifier, एकदम आराम से आपको याद भी हो जाएगा, is a rectifier which, which is used for, ठीक है, converting, which is used for converting both the, ठीक है, both half cycle, both half cycle of AC alternating current input, input को आईपी लिख रहा हूँ, इनपुट इनटू डीसी आउटपुट। ये हो गया पहला पॉइंट, ठीक है। उसके बाद लिखो और दूसरा point, a full wave rectifier is defined as, पहला वाला को ना दूसरा पॉइंट कर देना, इसको नंबर वन पॉइंट कर देना, is defined as a rectifier, is a rectifier that current, लिख रहे हो, sorry, that convert, that convert the complete cycle, complete cycle of AC, ठीक है, into pulsating DC, pulsating DC. Pulsating DC मतलब क्या होता है ना, प्योर ये डीसी नहीं होता है, ठीक है। पल्सेटिंग डीसी कैसे हो गया, डीसी मतलब उसका नेगेटिव पार्ट नहीं होगा, ठीक है। ये देखो एसी इसको बोलते हैं, इधर पॉजिटिव इधर नेगेटिव पार्ट। अब पल्सेटिंग डीसी किसको बोलते हैं ना, खाली ये हो गया पॉजिटिव पार्ट, नेगेटिव पार्ट है ही नहीं, तो इसको बोलते हैं पल्सेटिंग डीसी, ठीक है, समझ रहे हो। अब इसका डायग्राम बनाओ एकदम मस्त सा, इसमें भी एकदम मस्त सा ट्रांसफार्मर बनाओ, ठीक है। ठीक है, उसके बाद यहाँ पे दो डायोड बनाओ, ठीक है। अब बीच में यहाँ पे एक टैपिंग करके ये एक रेसिस्टेंस, ठीक है, यहाँ पे B naught plus minus R L load resistance plus minus current यहाँ से फ्लो होगा। उसके बाद डायोड वन इसको दो, डायोड टू इसको दो, ठीक है, ये बीच में ये लगा दो, यहाँ B S by two, B S by two plus minus plus minus ऐसे होगा, ठीक है। और इसमें के वी एल के सी एल लगाने जो भी जानता है ना, वो ऐसे के वी एल लगेगा, ठीक है। <clears throat> यहाँ पे ए सी दिया हुआ है आपका जो भी ट्रांसफार्मर में, ठीक है। और इसको जब सॉल्व करोगे तो इसका इनपुट जो है वो ऐसे जाएगा, ठीक है। यहाँ पे पाई टू पाई, ठीक है, टू पाई, ये पाई टू पाई भी इनपुट। उसके बाद यहाँ पे वी आउटपुट, इसका कैसे होगा, ये मैं लकीर ऐसे ही दे रहा हूँ, ठीक है। ये, ये वाला पार्ट ऐसे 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 और ये चलता रहेगा, ठीक है। ये टी टी, इसी को बोलते हैं फुल वेव रेक्टिफायर, ठीक है, होपफुली आपको ये समझ में आया होगा, इसमें आप सब कुछ आपको पता रहना चाहिए, ठीक है। ये आपका फर्स्ट चैप्टर हो गया पूरा, I think complete, I think so, शायद पूरा कंप्लीट हो गया होगा या कुछ बाकी होगा, I think थोड़ा अगर बाकी होगा तो मैं कल कवर करूंगा, आज के वीडियो को इतना ही रखूंगा, ठीक है। बाकी आपका रिस्पॉन्स मैं देखूंगा और आपको समझ में आया नहीं कमेंट करके सारे लोग बताओगे, सारे लोगों का कमेंट होना चाहिए, ठीक है। मिलते हैं आपसे कल नेक्स्ट डे नेक्स्ट सेशन में, ओके। और अब सिर्फ इंपॉर्टेंट चीज़ें ही बताऊंगा, ठीक है, कुछ बेसिक बता करके बाकी पूरा important. Okay, thank you. Share ज़रूर कर देना सभी।